सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। भौम प्रदोष के इस उपाय से मात्र तीन दिन में यदि आपकी कोई चमड़ी से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड समस्या है, वह समाप्त हो जाएगी। तो इसमें आपको क्या करना है, आम के 21 पत्ते जो कि पेड़ से झड़कर नीचे गिरे हो, पेड़ से तोड़कर नहीं सुखाने हैं आपको, जो आम के पत्ते पेड़ से अपने आप टूटकर नीचे गिर जाए तो उन पत्तों को उठा लीजिए और कुल 21 पत्ते आपको उठाने हैं। 21 पत्ते उठाने के बाद में इन पत्तों को आग लगाकर इनकी भस्म तैयार कर लीजिए। भस्म तैयार करने के बाद भौम प्रदोष, वैसे एक महीने में दो प्रदोष आती है, पर भौम प्रदोष कभी-कभी ही आती है। तो जिस प्रदोष में लिखा हो भौम प्रदोष, उस प्रदोष के दिन प्रदोष काल में जो आपने भस्म तैयार की है उस भस्म को भगवान शंकर को चढ़ा दीजिए और चढ़ाने के बाद उस पूरी भस्म को वापस ले आइए और लाने के बाद में उसमें गाय का घी मिलाकर जिस स्थान पर आपकी चमड़ी स्किन सफ़ेद हो गई है, कोई दाने हो गए हैं, चकत्ते हो गए हैं, ये स्किन ख़राब हो रही है, उस स्थान पर लगाना प्रारंभ कर दीजिए। मात्र तीन दिन लगेंगे, आपकी वो स्किन ठीक हो जाएगी। लेकिन करना केवल आपको इस उपाय को भौम प्रदोष पे ही है। कैलेंडर में देख लेना कि भौम प्रदोष कब पड़ रही है। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।